आप सभी के हृदय में विराजमान परमात्मा को मेरी राम राम। भगवान शिव पार्वती को बहुत प्रेम से भगवान राम की पूरी कथा सुना रहे हैं और बता रहे हैं कि किस प्रकार वे भक्तों के प्रेम के वशीभूत होकर उनको आनंद देने के लिए उनके घर में स्वयं ही जन्म ले लेते हैं। मर्म न जानहु कोई, कोई उनकी इस बात का मर्म नहीं जान सकता, रहस्य नहीं जान सकता। वे स्वेच्छा से जो इच्छा होती है उसके अनुरूप भक्तों को वर दे देते हैं और उन सभी घटनाओं को घटने के लिए ऐसी एक दिव्य आयोजन करते हैं कि जगत अचंभित रह जाता है। किसी की बुद्धि में कुछ नहीं समाता कि हो क्या रहा है। सब कुछ सब कुछ अतीन्द्रिय होता है, अलौकिक होता है। हमारी इंद्रियां नहीं पकड़ पाती, पकड़ ही नहीं सकती, किसी की भी इंद्रियां नहीं पकड़ सकती। तो इसी क्रम में भगवान शिव आगे कह रहे हैं पार्वती से, बड़े आनंदित होकर बता रहे हैं। एह विधि राम जगत पित माता, कौशलपुर बसही सुखदाता। कह रहे हैं वे जो जगत के माता पिता हैं, दोनों एक साथ हैं। राम वे जगत की माता भी हैं और जगत के पिता भी हैं। वे क्या कर रहे हैं? कौशलपुर बसही सुखदाता, अवधपुरी के बाशिंदों को, निवासियों को सुख दे रहे हैं, परम सुखी कर रहे हैं। जिस समय भगवान राम अवतरित हुए अयोध्या में, उस समय जो अयोध्यावासी होंगे, क्या वे साधारण जीवात्मा होंगे? सोचिए, जिन्होंने न जाने कितने पुण्य अर्जित किए होंगे, न जाने परमात्मा को रिझाने के लिए कितने जन्मों तपस्या की होगी, परमात्मा के लिए कितना रोए होंगे, कितनी प्यास से भरे होंगे, तब जाकर उनको यह परम सौभाग्य का अवसर मिला कि जाओ अवधपुरी में श्री हरि स्वयं भगवान श्री राम के रूप में अवतरित होंगे, उनके छक छक दर्शन करना, नित अमृत पीना, जाओ। और उनको अयोध्यापुरी में जन्म दे दिया। ब्रह्मा जी ने क्या कहा था अभी कल देवताओं से कि तुम लोग जाओ और वानर के रूप में देह धारण करके भगवान के आने की प्रतीक्षा करो। तो इसी प्रकार से यहाँ पर जो अयोध्या में इस समय वर्तमान हैं लोग, वे प्रभु राम के जन्म के उत्सव का पूर्ण आनंद ले रहे हैं और उनकी बाल लीलाओं का भी। जिन्हें रघुनाथ चरण रत मानी, तिनकी यह गति प्रकट भवानी। शिव कह रहे हैं, सुनो भवानी, जिनकी प्रीति श्री राम के चरणों में है ना, वे ही इस तरह की गति को प्राप्त होते हैं सौभाग्य की। उन्हीं को परमात्मा अपने स्वरूप के साथ प्रकट करता है, उन्हीं के सम्मुख वे ही देख पाते हैं और वे ही बड़भागी होते हैं, वे ही सौभाग्यशाली होते हैं। कोई परमात्मा की एक झलक देख ले, उसे यह अवसर मिल जाए, उसके पीछे उसकी कितने जन्मों की प्यास रही होगी। हमारी प्यास ही कहाँ होती है, हम तो बिन प्यास के उसको पुकार लेते हैं बस, जस्ट फॉर फॉर्मेलिटी। बड़ा अच्छा शब्द है फॉर्मेलिटी, बहुत ही अच्छा।
बहुत ही प्यारा शब्द है फॉर्मेलिटी। मेरे पास एक बार कुछ साधु संन्यासी आए, यात्रा के थे। मैंने उन्हें घर निमंत्रित किया कि आप महाराज पहले मेरे यहाँ भोजन पाएं, फिर आगे की यात्रा पर निकलें। वे आए तो उनमें से एक ने कहा, जो उनके साथ था, उनको लेकर आ रहा था, भक्त था उनका, उनको लेकर आया मेरे घर। तो उसने कहा कि अरे आप इतनी फॉर्मेलिटी मत कीजिए इनके लिए। जब वे आए तो भोजन इत्यादि बहुत अधिक प्रकार का बनाया, फल इत्यादि बहुत प्रकार के थे, उत्साह था स्वाभाविक रूप से, सब कुछ उनके स्वागत सत्कार के लिए भरोसा गया। तो जो उनके साथ था उसने कहा फॉर्मेलिटी मत कीजिए। तो मैंने उससे कहा यह फॉर्मेलिटी नहीं है, इसे सत्कार कहते हैं। दोनों में बड़ा भेद है। ये ऑनर है, फॉर्मेलिटी नहीं है। फॉर्मेलिटी क्या होती है? जो परमात्मा को पुकारने की फॉर्मेलिटी करते हैं, वहां वे कुछ पा थोड़ी ना पाते हैं। फॉर्मेलिटी रिसेप्शनिस्ट करती है। आप जाते हैं रिसेप्शन पर, वो मुस्कुराती है, बहुत प्यार से आपको देखती है, लेकिन उसके उस प्यार से देखने के पीछे कहीं उसका आंतरिक सौंदर्य नहीं छिपा होता, आंतरिक आनंद नहीं छिपा होता। ऐसा नहीं होता कि वह आपको देखकर आनंद विभोर हो गई हैं, कृत्य कृत्य हो गई हैं कि अहो भाव, अरे आपके दर्शन हुए, धन्य भाग मेरे, स्वागतम स्वागतम स्वागतम। तो स्वागत कक्ष पर बैठा कोई भी अधिकारी आपको देखकर भीतर से नाच नहीं पड़ता है। आनंद लहरी उसके भीतर उसे रोमांचित नहीं कर देती है। वो उसका एक पार्ट ऑफ फॉर्मेलिटी है, एक्टिंग का पार्ट है कि आप आएंगे तो आपको देखकर उसे मुस्कुराना ही है, ना चाहते हुए भी मुस्कुराना है, और ऐसे दिखाना है कि आपको देखकर उसे प्रसन्नता हो रही है, सिर्फ बाहरी बाहरी रूप से। लेकिन यही जो रिसेप्शन पर बैठा है स्वागत कक्ष पर, वह चाहे तो वह स्थान उसके लिए जंपिंग बोर्ड बन सकता है, अगर हृदय से स्वागत करे।
काम कहते हैं ना, कर्म ही पूजा है, तो उसको पूजा क्यों ना बना ले कि जो भी उसके पास आया, पूछताछ की खिड़की पर जब जाते हैं तो पूछताछ वाला जो अधिकारी अंदर बैठा होता है बताने वाला, वो ऐसे दुत्कारता है, ऐसे झड़कता है कि जैसे भिखारी आ गए हो। तो जो फॉर्मेलिटी है वह काम नहीं आती पुकारने में। रघुपति विमुख जतन कर कोरी, कहते हैं भगवान श्री राम से, रघुपति से, श्री रामचंद्र जी से यदि कोई विमुख हो जाए और विमुख होने के बाद करोड़ों उपाय करे, राम से मुंह फेर ले, प्रेम करना तो दूर की बात है, राम से ही मुंह फेर ले, तो कवन सकई भव बंधन तोड़े, और वो संसार के बंधनों को नहीं तोड़ सकता, छूटेंगे नहीं उसके आवागमन के बंधन। राम से विमुख होने के बाद उसके इन बंधनों को तोड़ने का कोई उपाय नहीं है, उसकी मुक्ति का कोई उपाय नहीं है। एक स्थान पर और कहा है तुलसीदास जी ने, राम नाम अवलंब बिन परमारथ की आस, बरसत बाढ़त बूंद को चाहत चढ़न आकाश। कि राम नाम अवलंब बिन, बिना राम नाम के सहारे के परमारथ की आस, तुम मोक्ष की उम्मीद करते हो, आशा करते हो कि बिना राम नाम के तुमको मोक्ष मिल जाए। कहते यह तो ऐसा ही हुआ जैसे बरसत बारिद बूंद को, जैसे वर्षा की बूंदें गिर रही हो और तुम चाहत चढ़न आकाश, और तुम आकाश में चढ़ने का प्रयास करो, चाहते हो आसमान में जाना, सोचा चलो बारिश हो रही है, इसकी बूंदों को पकड़कर लटक के ऊपर तक पहुंच जाएं, नहीं संभव। तो इसी तरह से राम नाम अवलंब बिन, बिना राम नाम के सहारे के कुछ नहीं हो सकता। और ये बात भगवान शिव पार्वती को समझा रहे हैं, बता रहे हैं, बहुत प्रेम से, आदर से, क्योंकि पार्वती के मन में राम के प्रति जब वे सती थी तब से संदेह चला आ रहा था, तो वे उसे संकेत कर रहे हैं यहाँ पर, कह बाकी सबको रहे हैं, कहते हैं ना, कहना तीनों सुनाना नू नू, वही बात है। सबको सुना रहे हैं, लेकिन असली उद्देश्य सुनाना पार्वती को है। कहते हैं जान ले पार्वती कि रघुपति विमुख जतन कर कोरे, कोई कितने भी करोड़ों उपाय कर ले भगवान श्री राम से विमुख होने के बाद, लेकिन उसकी मुक्ति नहीं हो सकती, संभव ही नहीं है मुक्ति। अनेक प्यारे प्यारे, बहुत प्यारे राज दुलारे हनुमान भक्त मुझे बहुत सारे व्हाट्सएप करते हैं, परम भक्त हनुमान के, हनुमान के अलावा उन्हें कुछ दिखता ही नहीं, और मुझसे कहते हैं कि क्या संभव है कि हम भी हनुमान जी के दर्शन कर लें। तो मैं उन प्यारे भक्तों को समझाता हूँ, समझ में नहीं आती लेकिन बात उनके, फिर भी समझाता हूँ कि हनुमान की राह राम से होकर जाती है, ये याद रख लेना। जिन हनुमान के पीछे तुम दीवाने बने बने घूमते हो, उन हनुमान के हृदय में कौन रहता है बताओ? वे बोले जी राम रहते हैं। और मैंने कहा तुम तो राम से कोसों दूर रहते हो, बिल्कुल राम के प्रति तुम्हारा कोई भाव ही नहीं है, सिर्फ हनुमान ही हनुमान। मैंने कहा यही तो हनुमान के ना पकड़ में आने का सबसे बड़ा खेल है। वो कहते हैं अच्छा है, उलझे रहो, करते रहो जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, भवसागर में ही अटके रहो, ज्ञान गुण करते रहो मुझे, और मैं राम नाम की गुण, राम नाम की धुन ही गाता रहूंगा। तुम डूबो राम नाम में, हनुमान पीछे पीछे आएंगे, जैसे सपेरा बीन बजाता है और भगवान शिव के कंठ से उतरकर नाग देवता चले आते हैं। राम नाम की बीन बजाओ और हनुमान झूमते हुए आएंगे, क्योंकि राम की गूंज ही हनुमान को प्रिय है। अपनी स्तुति से हनुमान कभी प्रसन्न नहीं होंगे। ये हनुमान चालीसाएं जो जपते हैं वो ये समझ लें, ये बात मैं कह रहा हूं, और हनुमान जी से पूछ कर कह रहा हूँ, मैंने पूछा था एक बार, ये इतने सारे हनुमान चालीसा के आपके लिए जाप होते हैं, बोले ठीक है, पर उनसे मुझे कोई अंतर नहीं पड़ता, हनुमान जी बोले। तो मैंने कहा फिर तो वे लोग हनुमान चालीसा ना पढ़ें। वे बोले हनुमान चालीसा से उनके मन का शुद्धिकरण हो रहा है, हनुमान चालीसा से वे राम की भक्ति की ओर शुद्ध भाव से अग्रसर हो सकते हैं। ये शुद्धिकरण की एक प्रक्रिया है हनुमान चालीसा, बहुत गहरी प्रक्रिया है। इससे हमारा हृदय शुद्ध होता है, पवित्र होता है और उस यात्रा पर चलने के लिए तैयार हो जाता है जो राम की यात्रा है। और राम की यात्रा में तो हनुमान आपके साथ चलेंगे, बिल्कुल साथ चलेंगे। मैंने राम से संबंधित सबसे पहली पुस्तक वनवास, जो पहला अनुभव था साक्षात्कार का हनुमान जी के साथ, कही हनुमान भक्तों को कि जरा डूबो उसमें और पता लग जाएगा तुमको, देर नहीं लगेगी कि किस तरह से हनुमान जी की ऊर्जा तुम्हें घेर लेती है चारों तरफ से। और यही बात यहाँ पर भगवान शिव पार्वती से समझा रहे हैं। जीव चराचर बस के राखे, सो माया प्रभु सो भय भाखे। कहते हैं कि शिव कह रहे हैं कि देखो, वह जो माया है जो जगत के सभी चर अचर जड़ चेतन सभी को अपने बस में रखती है, किसी को उसने नहीं छोड़ा वशीभूत किए बिना। वह माया किसकी दासी है, किससे भय खाती है? सो माया प्रभु सो भय भागे। भगवान राम के आगे तो वो भय से कांपती है और भागने लगती है। इतना भयभीत है माया राम से। भ्रुकुटी विलास नचावही ताही। और भगवान राम माया को अपनी भ्रुकुटी के इशारों से नचाते हैं, भवों के इशारों से, आंख के इशारे से। कुछ कहते भी नहीं माया से, संकेत करते हैं माया को और माया नाचती है उनके आगे। वे श्री राम, उनसे प्रीति जोड़ने की बात हनुमान कह रहे हैं, शिव कह रहे हैं। शिव और हनुमान इतने संयुक्त हैं कि हनुमान ही बोल गए आके। तो शिव ने बताया पार्वती कि वे मायापति हैं। अस प्रभु छाड़ भजिए कहु काहे, और तुम ही बताओ पार्वती, ऐसे प्रभु श्री राम को छोड़कर और भला किसको भजा जाए, किसका भजन किया जाए, किसका कीर्तन किया जाए, किसका गुणगान किया जाए? क्योंकि स्वयं भगवान शिव हर समय राम के नाम में डूबे रहते हैं, राम ही उनके आराध्य हैं। ऐसी अपार महिमा है भगवान श्री राम की। मन क्रम बचन छाड़ चतुराई, भजत कृपा कर ही रघुराई। रघुराई कब कृपा करते हैं रघुवीर, भगवान श्री राम कब कृपा करते हैं? उनकी कृपा होना। हनुमान जी आपके पास ही बैठे रहें, उठ के ही ना जाएं कि राम जी को आपने बसा लिया अपने हृदय में, अब पहुंच जाएंगे वो। जैसे मधुमक्खी होती है, भंवरा होता है, जहां फूल और सुगंध आता है पहुंच जाती है वहीं पर, मंडलाती रहती है वहीं। आपके भीतर राम नाम की सुगंध, आपके भीतर वह पुष्प खिल जाए जिससे राम नाम की सुगंध आए, तो भंवरे हैं हनुमान जी, स्वतः ही आ जाएंगे। राम नाम की सुगंध तो वो कहाँ से नहीं सूंघ लेते हैं, कितनी ही दूर हों, और उनके लिए दूरी कोई महत्व ही नहीं रखती है। तो कह रहे हैं कि कैसे कृपा करते हैं भगवान श्री राम, कब करते हैं? मन क्रम वचन छाड़ चतुराई। जब आप मनसा वाचा कर्मणा अपनी चतुराई छोड़ देते हैं, चालाकी छोड़ देते हैं, छल कपट छोड़ देते हैं, उससे पहले नहीं। कल परसों ही मैंने बात बताई थी, गुरुबाणी कहती है, सहज सियाणपा लख होई इक न चले नाल। कि जो सियाणपना है, चालाकी है, इक न चले नाल, सच्चे साहिब के दरबार में एक नहीं चलती है, प्रवेश ही नहीं है जी, चलना तो बहुत दूर की बात है। तो हमारी जितनी भी स्तुतियां हैं, हम चाहे जिसको रिझा लें, जितना हनुमान चालीसा जप लें, जितना श्री राम स्तुति जप लें, कुछ नहीं होने वाला, धेले भर का असर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि स्तुति कौन कर रहा है? छल कपट से भरा हुआ चित्त।
तो उसमें वो प्रभाव ही नहीं, उस प्रार्थना में वो शक्ति ही पैदा नहीं होगी, तो प्रार्थना कैसे पहुंचेगी? तो शिव कह रहे हैं सबसे पहली जो शर्त है, सबसे पहले प्रभु श्री राम को रिझाने की, उन्हें प्रसन्न करने की, कि आपको सारे छल कपट चतुराई ये सब छोड़ने होंगे। पहली टर्म और कंडीशन। और इनको छोड़ने के बाद जब आप पुकारेंगे तो उस पुकार में एक अलग ही प्रभाव होगा। अब एक उदाहरण के द्वारा समझाता हूं, समझिएगा कि कैसे। क्या कार इतनी चल रही है ना आजकल, कारें सभी व्यक्ति कार लेते हैं। उदाहरण के द्वारा समझा रहा हूं मैं कि कैसे नहीं वहां तक छल कपट से भरी हुई चतुराई पहुंचती है। अब कार में सीएनजी भी डलती है, डीजल भी डलता है, पेट्रोल भी डलता है। ऐसी कार मुझे कोई बता दो जो मिट्टी के तेल से चलती हो। कोई भी कार मिट्टी के तेल से नहीं चलती। तो ये जो छल कपट का जीवन है, ये समझ लो मिट्टी का तेल है, इससे आपकी कार नहीं चलेगी। तो चलो कोई थोड़ा और आगे बढ़ा, थोड़े कम छल कपट हो गए जीवन में, कुछ कम, तो वो पेट्रोल डीजल बन गए, तो आपकी कार चलने लगी। अब जो कार में पेट्रोल डल रहा है, उस पेट्रोल से आप हवाई जहाज उड़ा कर दिखा दीजिए। आप कहेंगे हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये जो हम पेट्रोल अपनी गाड़ियों में इस्तेमाल करते हैं ये तो हवाई जहाज़ में नहीं डलता। हवाई जहाज़ के लिए तो इससे भी अच्छा पेट्रोल होता है। इसका मतलब क्या कि छल कपट और कम हो गया, और फिल्टर हो गया छल कपट, और प्योरिफिकेशन हुआ, और शुद्धिकरण हुआ, तो छल कपट इतना प्योर हो गया कि वो हवाई जहाज में डल गया और कहाँ से कहाँ उड़ा के ले जाने लगा आकाश में। चलो जी ये भी बात हो गई। अब मैं कहूँ हवाई जहाज में जो पेट्रोल डाला वो पेट्रोल रॉकेट में डाल दो ना, अंतरिक्ष में चलते हैं। चलो दिलदार चलो चांद के पार चलो। तो आप कहेंगे ये कैसे हो सकता है?
हवाई जहाज चाहे कितनी ऊंचाई पर ले जाए, लेकिन उसमें डलने वाला पेट्रोल रॉकेट में थोड़ी ना डल सकता है। तो रॉकेट में जो ईंधन डलेगा वो धरती के गुरुत्वाकर्षण से मुक्त करेगा, धरती के बंधनों को तोड़ेगा। तो जब आपके भीतर का ईंधन, भीतर की ऊर्जा इतनी शुद्ध हो जाए कि वह रॉकेट में डलने वाला ईंधन बन जाए, तब भवबंधन को तोड़कर वो आगे जाती है और तब अंतरिक्ष की सैर होती है। अब आप समझे? तो छल कपट मैं छोड़ने की बात नहीं कह रहा, डरिए मत, मन को निराश भी मत कीजिए कि इसका मतलब तो हम तो कभी भगवान राम को प्रसन्न ही नहीं कर सकते, क्योंकि संसार में रहते छल कपट तो छूटेगा ही नहीं। बात सही है, लेकिन छल कपट को कम तो किया जा सकता है ना। आप पहले सौ लोगों को सताते थे, पचास को सता लीजिए, पच्चीस कर लीजिए, उसके बाद फिर दस लोगों को सता लीजिए, धीरे धीरे सताना कम कर दीजिए। छल कपट का मतलब क्या होता है कि आप दूसरे को सता रहे हैं, और कोई अर्थ नहीं है छल कपट का। छल कपट किया ही इसलिए जाता है कि दूसरों को सताया जा सके, उन्हें नुकसान पहुंचाकर अपना फायदा किया जा सके। तो ये मैं आपको यहाँ पर रामचरितमानस के माध्यम से विधियां बता रहा हूं छल कपट छोड़ने की। एकदम से मत छोड़ दीजिएगा छल कपट, वरना मारा गया ब्रह्मचारी, बुरी हालत में फंस जाएंगे एक दिन में छल कपट छोड़ेंगे तो। ग्राफ धीरे धीरे तेजी से गिराइए, अगर नियत हो तो। लोगों को कम सताना शुरू करें, कम सताना शुरू करें, और धीरे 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 करते एक ऐसी स्थिति आएगी कि किसी को सताने में आपका रस नहीं रहेगा। अभी रस है, आनंद है, दूसरे को नीचा गिराने में, दूसरे को पछाड़ने में, दूसरे को छोटा महसूस कराने में अभी रस है, और इसी का नाम छल कपट है। तो आज भगवान शिव की कृपा से पार्वती को समझाते समझाते बीच में मैंने आपको ये गहरा सूत्र बता दिया है। कम सताने का, छल कपट छोड़ने का यही मार्ग है। तो अब थोड़ा आगे और चलते हैं।
एहि विध शिशु विनोद प्रभु कीना, सकल नगर बास ही सुख दीना। लय उछंक कबहू हलरावे, कबहू पालने घाल झुलावे। कहते इसी प्रकार से भगवान अपनी बाल लीलाएं करते रहे अयोध्यापुरी में, और सकल नगर वास ही सुख दीना, और सारे नगरवासियों को खूब सुख दिया, खूब सुखी किया। और उधर कौशल्या, उनकी क्या दशा थी? लय उछंग कबहू हलरावे, कभी गोद में उछाल रही हैं, सहला रही हैं, हलरावे झुला रही हैं, लाड लड़ा रही हैं खूब भगवान के, प्रभु गोद में हैं। और कितना आनंदमय खेल खेल रही होंगी वे, आह्लादित हो रही होंगी, ये तो वे ही जानते हैं। कबहू पालने घाल झुलावे, और कभी पालने में लिटाकर झुलाने लगते हैं। अब इस स्थिति समझ लीजिए कि इस समय भगवान राम शिशु के रूप में कितने छोटे हैं कि गोदी में उठा रही हैं, पालने में झुला रही हैं, पालने में झूलने वाले बच्चे हैं इस समय। तो आगे क्या करते हैं? एक बार जननी अनुवाहे, प्रेम मगन कौसल्या निस्दिन जात न जान, सुत स्नेह बस माता बाल चरित कर गान। कहते हैं प्रेम में ऐसी मगन हो गई कौसल्या, न दिन समझ में आता था ना रात, दिनों रात की तो खबर ही नहीं थी। प्रतिक्षण बस बाल रूप भगवान राम में ही हृदय अवस्थित रहता था। वहीं देख देख निहार निहार निहाल होती रहती थी। कौन दिन को देखे, कौन रात को देखे, कैसा दिन कैसी रात, समय कैसे बीतता था कुछ पता ही नहीं चलता था। सुत स्नेह बस माता, अपने बच्चे के स्नेह में माता कौशल्या बाल चरित कर गान, और उनके जो बालपन की जो क्रीड़ाएं थी भगवान की, उन्हीं के गीत गाती रहती थी हर समय। एक बार जननी अनुवाहे, कर सिंगार पालन पौढ़ाए। कहते हैं एक बार की बात है, कौशल्या ने भगवान राम को स्नान कराया। आप भी कराते हैं ना अपने घर में छोटे-छोटे नन्हे नन्हे गोपाल बच्चों को टब में नहला रहे हैं, बिठा के ऊपर लोटे से पानी डाल रहे हैं। छोटा बच्चा कितना आनंदित होकर नहाता है जल में। तो ऐसे ही भगवान श्री राम को स्नान कराया कौशल्या ने और कर श्रृंगार, फिर उनका श्रृंगार किया, फिर पालना पौढ़ाए और फिर पालने में ले जाकर लिटा दिया और झूला दे दिया। झूलते रहो भैया, हम अभी आ रहे हैं। तुमको नहला धुला दिया, कंघी कर दी, काजल लगा दिया, अब पालने में लेटो और झूला झूलो, हम अभी आते हैं। अब कहाँ गए हैं जो अभी आते हैं? निज कुल इष्ट देव भगवाना, पूजा हेतु कीन्ही स्नाना। अब अपने जो इष्ट देव थे श्री हरि भगवान विष्णु, अब उनकी भी पूजा करनी है और उनकी पूजा करने से पहले स्वयं स्नान करना है। तो भगवान राम को पालने में लेटा दिया और माता कौशल्या स्नान करने के लिए चली गई कि स्नान के बाद अपना श्री हरि की भी पूजा की जाएगी। कर पूजा नैवेद्य चढ़ावा, स्नान इत्यादि करके आई और भगवान को नैवेद्य चढ़ाया। भोग भगवान के लिए जो तैयार किया गया भोग होता है, नैवेद्य होता है। ये परंपरा थी प्राचीन काल में कि घर में जो भोजन बनता था पहले, उसका थोड़ा सा अंश लेकर जो इष्ट देव होते हैं उनको अर्पित किया जाता था। अब तो ये खो गई परंपरा, एक आध घर में किसी में बची होगी कि भोजन बनने से पहले पहले भगवान को भोग लगता है, फिर सारे घर में वो ग्रहण किया जाता है। तो ऐसे ही रसोई में जो बना था वो नैवेद्य पहले भगवान को अर्पित किया कि वे भोग लगा लें, रखा ही। रखने के बाद वो फिर रसोई में गई, जैसे स्वाभाविक होता है कि रसोई भी तो समेटनी है। भगवान राम को तो झुला दिया पालने में कि भैया झूलते रहो, वो झूल रहे हैं। वो रसोई में आई। रसोई में करने के बाद फिर वापस लौटी कि नैवेद्य को लेकर आया जाए, क्योंकि फिर उस भगवान के भोग को बाकी सारे भोजन में मिला दिया जाता है और वह प्रसाद बन जाता है। तो वहाँ गई रसोई में, रसोई से फिर वापस पूजा गृह में। तो पूजा गृह में जाके क्या देखती हैं वे? बहुरी मात तहवा चल आई, भोजन करत देख सुत जाई। और क्या देखा कि भगवान राम वहाँ पर बैठे हुए, बाल रूप भगवान राम, जो इष्ट देव के लिए चढ़ाया था प्रसाद भोग लगाने के लिए, उसे खा रहे हैं।
बड़ी हैरानी की बात है, छोटा सा बालक नहला धुला के, कंघी करके, सिंगार करके पालने में झुला कर आ गई, दुपालने में झूल रहे हैं और यहाँ के देखा तो नैवेद्य खा रहे हैं। गए जननी शिशु पई भय तीहा, देखा बाल तहां पुनि सोता। और वे तो देखकर भयभीत हो गई, डर गई। क्यों डर गई? इसलिए डर गई कि ये कौन उठा के ले आया गोद में मेरे लल्ला को यहाँ पर, क्योंकि पालने से उठाकर पूजा गृह तक लल्ला खुद तो नहीं आ सकते थे, उनको तो गोद में ही उठाना पड़ता है, छोटे हैं भाई भगवान श्री राम। और यहाँ के देखा तो वो आनंद सहित भोग लगा रहे हैं, तो डर बैठ गया एकदम कि कौन है, किसने उठा लिया घर में ऐसे, ऐसा तो कोई करता ही नहीं है और कोई दिखाई भी नहीं दे रहा, और यहाँ लाकर क्यों छोड़ दिया। असुरक्षा की भावना, ममता है ना, भयभीत हो गई। आप स्वयं सोचिए, आप अपने बच्चे को पालने में सुलाकर आई हैं, रसोई के काम करने के बाद आप पूजा घर में गई, वहाँ भगवान का प्रसाद इत्यादि रखा है, और वहाँ जाके देखें कि आपका बच्चा वो प्रसाद खा रहा है जो भगवान के लिए रखा था, तो खुशी वुशी का तो कोई ठिकाना नहीं रहेगा, डर जाएंगे एकदम कि यहाँ आया कैसे, कौन लाया, क्या घर में कोई और भी है, ऐसा कैसे हो गया। तो वो जो भय था वो कौसल्या के मन में समा गया कि कैसे हुआ ये। तो कारण जानने के लिए वो दौड़कर उस स्थान पर जाती हैं जहां पर पालना था, और वहां जाकर क्या देखती हैं कि भगवान तो पालने में सोए हुए हैं। तब वहां कौन है रसोई में? फिर दौड़कर पूजा घर में कौन है? फिर वहां दौड़कर पूजा घर में आई। बहुरी आई देखा सुत सोई, हृदय कंप मन धीर न होई। वहां आकर आई तो देखती है वहां पर फिर वही बाल रूप भगवान श्री राम नैवेद्य का भोग लगा रहे हैं। कप गई भीतर तक, डर गई कि ये हो क्या रहा है। पालने में भी भगवान श्री राम, पूजा घर में भी श्री राम। अब उनको वो भगवान नहीं दिखाई दे रहे श्री राम, अपना बच्चा दिखाई दे रहा है, ममता जाग गई है।
वो सब भूल भाल गई कि भगवान है क्या है, याद ही नहीं रहा, क्योंकि सिर्फ ममता उमड़ घुमड़ आई। और यही प्रभु की लीला थी, वो यही चाहते थे कि आप मुझे अपना पुत्रवत स्नेह दीजिए और भूल जाइए मैं आपका इष्ट देव हूँ। और इस समय वही स्थिति है कौशल्या की, डरी हुई हैं, भीतर तक कपी हुई हैं। यहाँ वहां दुही बालक देखा, यहां भी और वहां भी, दोनों जगह अपने ही पुत्र को देखा, दोनों जगह। बड़ी असमंजस, भय और न जाने किन किन भावों की स्थिति से वे दो चार हो रही होंगी। थोड़ी सी कल्पना करके देखिए कि आपके साथ ऐसा घटे तो क्या हालत होगी। ऐसे नज़ारे दिखने अगर शुरू हो जाएं तो क्या होगा? मन तो कप कप जाएगा। कौशल्या का भी कप गया। यहाँ वहां दुई बालक देखा, मति भ्रम मोर की आन विशेषा। और सोचने लगी क्या ये मेरे मति का भ्रम है, बुद्धि तो नहीं फिर गई मेरी, या कुछ और विशेष बात है। दो चीज जब समझ में नहीं आया क्या घट रहा है, कहीं मेरा ही तो दिमाग खराब नहीं हो गया, या फिर कोई और बात। अब कोई और में बहुत कुछ आ जाता है। मन जब डराने लगता है ना, तो बहुत सारे बुरे विचारों की सेना को ले आता है। तो वही सारे बुरे विचार कि कुछ और क्या है, कुछ और जो इस तरह का एक माया जाल फैला दिया है कि मेरा पुत्र राम पालने में भी है, पूजा घर में भी है, मैं इधर भी देखा उधर भी देखा, दोनों जगह वही दिखाई दे रहा है, ये क्या हो रहा है। देख राम जननी अकुलानी, और राम देख रहे हैं कि उनकी माता बड़ी व्याकुल हो गई हैं यह देखकर। वे तो जानते ही थे कि मैं यहां भी हूं वहां भी हूं। एक फ़कीर की पंक्तियां मुझे याद आती हैं।
इधर भी देख उधर भी देख, मिट जाए धोखा रह जाए एक। तो अभी धोखा तो मिटा नहीं है, अभी यहाँ भी देखा वहाँ भी देखा और दोनों ही स्थान पर राम दिखाई दे रहे हैं और राम देख रहे हैं। देखी राम जननी अकुलाई, कि उनकी जननी बहुत व्याकुल है, भयभीत है, अकुला गई है। तो उन्होंने सोचा नहीं अब ना सताया जाए। तो क्या करते हैं वे? प्रभु हंसी दीन मधुर मुस्काने। भगवान ने बड़े मुस्कुराकर उनकी ओर देखा। दीन मधुर मुस्काने, उनको एक मधुर मुस्कान अपनी दी। कहते हैं तेरा मुस्कुराना गजब ढा गया। राम टेढ़ी नजर से किसी को देख लें, गया काम से, और मुस्कुराकर किसी को देख लें, वह भी गया काम से।
एहि विधि राम जगत पितु माता, कौशलपुर बासिन सुखदाता। जिन रघुनाथ चरण रति मानी, तिनकी यह गति प्रगट भवानी। रघुपति विमुख जतन कर कोरी, कवन सकई भव बंधन छोरी। जीव चराचर बस कै राखे, सो माया प्रभु सो भय भाखे। भ्रिकुटी बिलास नचावई ताही, अस प्रभु छाड़ि भजई कहु काही। मन क्रम वचन छाड़ि चतुराई, भजत कृपा करिहै रघुराई। एहि विधि शिशु विनोद प्रभु कीना, सकल नगर बासिन सुख दीना। ले उछंग कबहुक हलरावे, कबहु पालने घाली झुलावे।
प्रेम मगन कौशल्या निस दिन जात न जान। सुत सने बस माता बाल चरित कर गान। एक बार जननी अनवाहे, करि सिंगार पालना पोड़ाए। निज कुल इष्ट देव भगवाना, पूजा हेतु कीन असनाना। करि पूजा नैवेद्य चढ़ावा, आप गई जह पाक बनावा। बहुरी मातु तहवा चली आई, भोजन करत देख सुत जाई। गे जननी शिशु पही बीता, देखा बाल तहाँ पुनि सूता। बहुरी आई देखा सुत सोई, हृदय कंप मन धीर न होई। इहाँ उहाँ दुई बालक देखा, मति भ्रम मोर की आन विशेषा। देखी राम जननी अकुलानी, प्रभु हसी दीन मधुर मुस्कानी। प्रभु हसी दीन मधुर मुस्कानी। देख रावा मातई निज, अद्भुत रूप अखंड। रोम रोम प्रति लागे कोटि कोटि ब्रह्मंड।